इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और स्ट्रोक को रोकने में भी मदद मिलती है। यह डाइबिटीज के मरीजों में किड्नी फंक्शन को भी सही रखने में असरकारक साबित होती है। वेलजार 160 टैबलेट को अकेले या अन्य दवाओं के साथ सयोजन में निर्धारित किया जा सकता है। इसका सेवन खाने के साथ या भूखे पेट दिन या रात में कर सकते हैं। अधिक फायदे के लिए इसे हर दिन लगभग एक ही समय पर लेने का प्रयास करें। स्वस्थ महसूस करने या बलड प्रेश पर नियंतरन पाने के बाद भी इस दवा का नियमित रूप से सेवन करना जरूरी है। हाई बलड प्रेश वाले अधिकांश मरीज अपने आपको बीमार महसूस नहीं करते हैं। लेकिन अगर आप दवा का सेवन करना बंद कर देते हैं तो लक्षन और बिगड़ सकते हैं। यह व्यापक रूप से इस्तेमाल की जाने वाली दवा है और लंबे समय तक इसका सेवन करना सुरक्षित माना जाता है। आप अपनी जीवनशेली में कुछ बदलाव करके भी अपने ब्लड प्रेश को कम कर सकते हैं। अधिकांश मरीज इस दवा को अच्छी तरह सहन कर लेते हैं और इससे बहुत कम साइड इफेक्ट होता है। कुछ मरीजों को इसकी पहली खुराक लेने के बाद चक्कर आने की शिकायत हो सकती है। यह सिरदर्द से जुड़ा हो सकता है। अगर आपको यह साइड इफेक्ट महसूस होते हैं और आपको राहत नहीं मिलती है, तो अपने डॉक्टर को बताएं। अगर आपको किड्नी या लिवर से संबंधित कोई बीमारी है, तो इस दवा का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह लें। गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को भी इसका सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। इस दवा का सेवन करने के दौरान डॉक्टर नियमित रूप से आपका किड्नी फंक्षन, ब्लड प्रेशर और खून में पोटेशियम लेवल की जां आपके बाद